हेलो दोस्तों स्वागत है आप सभी का फिर से मेरे यूटूब चैनल पर मेरा नाम है दिनेश आप देख रहे हो टेकनिकल दिनेश आज की वीडियो में बात करने वाले ओपो F11 Pro CPH1969 को फ्लैश कैसे करते हैं अगर आपके फोन में कोई प्रॉब्लम है जैसे के आपका फोन हैंग ओन लोगो कंडिशन है या फिर आपका फोन चलते हैं बंद हो गया है तो आप उसको कैसे फ्लैश कर सकते हो यह मैं आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूँ तो चलो शुरू करते हैं तो सबसे पहले आपको यह दो फड्र इस दे दुओआ करके वीडियों कötे किर दो बादि करने के बामें आपको वीडियोbled कर देदो को डूम बामें वीडियो को प्रॉब्लो करना है और flash tool ko double click करके running करना होगा double click या पर right click करना होगा вообще जैसा से मैं इसा से आप करोगे और पी प्र्लेम्हों होज़एगा तो यह जैसे हमने tool open गलीया mixing और यहां पर हमको अपना डी-ए-पाय़ सिल्क करने होगी वो भी हमें उसी फोल्डर में मिल जाएगी All MTK, Auth Bypass वाले फोल्डर में SP2, 1924 यहाँ पे यह वाला MTK, All-in-one, DA, Bin तो यह हमने DA5 सेलेक कर दी उसके बाद में हम सेलेक करते हैं Auth File यहाँ पे वो भी हमें वही फोल्डर में मिल जाएगी यहाँ पे Auth File रखी हुई है उसको भी डबल क्लिक करके लोड कर देना है अब बाकी रही Farmware Flash File यह मैंने यहाँ पे Desktop पे रखी हुई है तो चलो उसको चूस करते हैं यहाँ पे चूस करना है चूस पे क्लिक करना है यहाँ पे Desktop Select करना है अगर आपने Desktop पे रखी है तो ठीक है अब यहाँ पे हम File Select करते है Oppo F11 Pro वाले फोल्डर में जाके यह MT6771 वाले फोल्डर में जाके MT6771 Android Scatter सेलेक करते है ठीक है तो यह हमारा इतना काम हो गया है उसके बाद में हमें क्या करना है वो Most Important है ठीक है उसके बाद में एक भी स्टेप आपको Miss नहीं करना है जैसा हमें कर रहा हो यह से सेम आपको करना है तो आपका भी प्रॉल्डम Solow हो जाएगा ठीक है और एक बात यह है कि यह आप अपने रिक स्पेक करना होगा आपको इसकी कोई मेरी कोई रिस्पोंसिविटी नहीं होगी ठीक है तो और बाइपास वाले फोल्डर में जाते है यहाँ पे हमें यह जो है लाई यूएस ब्राइवर इंस्टोर करना होगा डबल क्लिक करके नेक्स्टोर एगरी करना है यह स्टेप मॉस्ट इंपोर्टेंट है यह आपको जितनी बार आप फोन कनेक करोगे कोई भी लेटेस फोन आप कनेक करोगे तो आपको यह ट्राइवर इंस्टोर करना होगा ऐसा नहीं कि एक बार इंस्टोर कर दिया तो काम हो गया एक बार इंस्टोर कर दिया उसके बाद में आपने कोई फोन पे काम किया उसके बाद में आप दूसरे फोन पे काम कर रहे हो तो second time है आपको ini driver install आँगा तो इसे दीन ने install कर दिय आए उसके बाद में hai फे next करना एंगा स्वाए यहां पे इसको cancel करते है ठीक एक भी step Mりました मिला करना जैसे यूप करना हो यूप को करना उगा ते कि उपने अन्रों हो 12 those courtroom के रिगे वाले फेल्डे में जाना है यह आपर हमें यह । करना है यह software सिकुरिटी वाइपस करने के लेगे है है तो उसके बादप अपराने के पहस्हं को से सीकुरिटी वाइपस करने हो गाई है अपने फोन इस आप एपस्छे कर पाएंगी सच Crispy सब्सक्राइब पहले हमने driver install किया, उसके बाद में आया है, हमने यह software से security bypass करनी है, ठीक है? यह हमारा software चालू हो गया है, यहाँ पर auto पर रखना है, यहाँ पर bypass पर क्लिक करना है, ठीक है? और अपने phone को switch off कर दिना है, यहाँ पर installing driver आ रहा है, तो हमें थोड़ा wait करना होगा, ठीक है? यहां पर OK आ गया है और लिख के आ रहा है Waiting for Chrome ठीक है तो अपना phone switch off करके Volume के दोनों button प्रेस करके हमें अपना phone connect करना होगा जैसे मैं कर रहा हूँ ठीक है और यहां पर side में device manager open करके रखोगे तो जादा better होगा तो यहां पर हमें पता चलेगा कि हमारा phone connect हुआ के नहीं हुआ ठीक है तो चलो phone connect करते है double click volume के दोनों button दबाके ठीक है जैसे कि आप यहां पर देख सकते हो कि यहां पर लिख के आगया protection disable मतलब मेरा phone connect हो गया है ठीक है यहां पर device manager में let's show कर रहा है अब यहां पर अभी show कर रहा है media tech USB port comment ठीक है और यहां पर protection disable हो चुका है ठीक है अपने phone को disconnect नहीं करना है ठीक है जब तक हम flash नहीं कर लेते तब तक अपना phone disconnect नहीं करना है हमें ठीक है यहां पर phone connected रखना है हमारा protection disable हो गया है ठीक है अब यहाँ भी simply हमें यह काम तो हमने कर दिया, फाइल भी लोड कर दी। हमें simply हमें यह download पर click करना है। तो देखो यहाँ पर flashing start हो गई है। जैसे कि आप देख सकते हो कि flashing start हो गई है। तो चलो इसको फ्लैशिंग होने में देना है तो चलो इसको फ्लैशिंग होने में देता हूँ डिवाइस मेनेजर को मिनिमाज कर देता हूँ आप किसी और मोडल को फ्लैशिंग मत करना यह फाइल और टूल दोनों यह मॉडल के लिए ओपो एफ 11 प्रो के लिए अधिनी और किसी मोडल को इस फाइल करने कि ट्राइम करना वर्ना आपका फटाड़ भी हो सकता इसकी पूरे पूरी जीमेदारी आप की रहेगी अगर फ्लैशिंगए हो गया तो इसकी कुरे पुरी जीमेदारी आप के होगी मैं मैं responsible नहीं रहूंगा तो देखो यहां पर system file flash और यह नीचे system file लिख्के आ रही है system system file लोड़ने में तोड़ा time लगता है और किसी model को flash नहीं करना है आपको इस file से इसी model को flash करना है Oppo F11 Pro में भी दो model आते है तो उसका CPH दिखने के बाद में आपको flash करना है इसका CPH है CPH1969 है तो आपको अगर आपके phone का CPH1969 है तो यह आपको यह file से flash करना है और किसी file से flash और किसी अगर आपका phone का CPH कुछ अलग है तो आपको इस file से flash नहीं करना है अगर आपके phone का CPH भी same है CPH1969 तो ही आपको इस स्वाय से फ्लेश करना है, ठीक है? फ्लेशिंग करने से आपके बहुत सारे इश्यू सौल हो सकते हैं, जैसे कि आपका फोन हैंग ओन लोगो कंडिशन में, या फिर आपका फोन डाइड कंडिशन में, चलते जलते बंद हो गया है, या फिर आपका फोन ज्यादा हिंग हो रहा है, या फिर आपके फोन में पासवर्ड है, एक्सेश्टर, प्रॉलम के लिए आप फ्लेश भी कर सकते हो, लेकिन अपने रिक्स पर कर सकते हो, ठीक है? अगर आपको ये मेरा वीडियो अच्छा लगे, तो वीडियो को लाइक करना मत बूलना, और चैनल को सब्स्राइब करना मत बूलना, यहाँ पर थोड़ा टाइम लग रहा है, वीडियो तोड़ा लंबा हो रहा है, इसके लिए माफ ही चाहता हूँ, लेकिन यह टेस्टेट वीडियो है, मैंने अपने फोन पर फ्लेश करके देख लिया है, इस वाइल से मैंने अपने फोन को फ्लेश किया था, मेरा फोन डेट कंडिशन में था, तो फ्लेश करने के बा बहुत सारी चीज़े कर सकते हो hang-on logo condition भी solve कर सकते हो आजकल के phone में बहुत सारी different type की problems आती है कभी phone hang-on logo condition में stop हो जाता है कभी ड़ेड हो जाते है चलते जलते है कभी phone चालू नहीं होता नीचे सिर्फ left corner में recovery लिख के आता है स्टॉप हो जाता है। बहुत सारी डिफरैंट टैप की प्रॉलम्स आ रहेए आजकर हैं है को तो कोई भी प्रॉलम के लिए आप को इस मडल को इस वाइब से कि कोईबर फाहलों मोडल को किसे सी चाहरे ल्वेसट कर सकते हैं 10 मिट हो चुके, अभी क्या पता और कितना टाइम लेगा, ठीक है? ये फाइल की और ये टूल की लिंक में आपको डिस्कुप्शन में दे दूगा, वहाँ से आप डाउनलोड लोड सकते हो अगर आपको कोई इश्यो आता है, कुछ फ्लेशिंग करने में कुछ प्रॉलम आता है, तो आप कमेंट करके, कमेंट बोक्स में जाके कमेंट कर सकते हो जैसे कि आप देख रहे हो, यहाँ पे सिस्टम फाइल अप्लिट हो ने आ चुकी है 97, 98 यहाँ पे डाउलोड हो के लिए लिख के आ गया है, बस इसे सिंप्ली से ख्लोज कर देना है, और अपने फोन को डिस्कनेक करके चेक करना है, आपका फोन की प्रॉलम सौल होई कि नहीं होई, तो अगर आपको यह मेरा वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सबस्क्राइब परना, थैंक यू फोर वाचिंग मैं वीडियो, बाइबाइ गाइस